नमस्कार दोस्तों, फर्स्ट टेक हेल्प चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आपके सामने ये रहा बजाज का यूएसबी फ़ैन, इसका नाम है pygmy mini fan. आइए देखते हैं आ, ये कैसा है, क्योंकि मैंने इसको परचेज़ किया है अपने लिए, तो मैंने सोचा कि आप सभी के साथ भी इसका रिव्यू शेयर करता हूँ। तो देखते हैं बॉक्स के अंदर मुझे क्या मिला था। एक वारंटी कार्ड और एक ये सर्विस मैनुअल जो कि दो लैंग्वेज में है। ये रहा आपके सामने हिंदी लैंग्वेज में, जहाँ पे इसमें बताया गया है पार्ट्स के बारे में आ, कि fixing clip, micro USB socket है इसमें, स्विच कहाँ पर है, एलईडी इंडिकेटर भी है इसमें जो कि बैटरी चार्जिंग दर्शाता है, और दूसरे साइड इसके जो इंग्लिश वर्जन है वो दिया हुआ। ये सब हम बाद में देख लेंगे। आइए पहले देखते हैं कि फ़ैन कैसा है और क्या है, तो कुछ चीज़ें इस पर बात कर लेते हैं। ये मुझे एक चार्जिंग केबल मिली है जो कि माइक्रो यूएसबी है। इसको मैं साइड में रखता हूँ और फ़ैन को पहले ओपन करता हूँ। तो ये रहा हमारा फ़ैन। ये ब्लू कलर का फ़ैन है। मुझे ये कलर बड़ा प्यारा लग रहा था, इसलिए मैंने ब्लू कलर ऑर्डर किया। दोस्तों, आपको यहाँ पे इस फ़ैन में दो कलर देखने को मिलेंगे। अगर आप वेबसाइट पे देखेंगे तो वाइट कलर भी मौजूद है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्लिप है, काफ़ी बड़ी क्लिप है और काफ़ी इसकी जो स्ट्रेंथ है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसकी पकड़ बहुत मजबूत है। इसको आप कहीं भी डोर के साइड में या कोई ऐसा टेबल के कॉर्नर पे इस तरीके से आप माउंट कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे से पकड़ लेता है, ग्रिप काफ़ी अच्छी है। जहाँ की क्लिप के जो दोनों दांत हैं उसमें रबर लगी हुई है, बहुत अच्छे से पकड़ता है वो, वो फिसलेगा नहीं, आप कहीं भी इसको लगा सकते हैं। और बैक साइड में देखते हैं तो बैक साइड में ये रहा पावर स्विच, और पावर स्विच में ही आपका फ़ैन स्पीड कंट्रोलर है। आपको तीन बार प्रेस करना होगा फॉर अलग अलग जो कि लेवल हैं आपके स्पीड वो आपको मिलेगी। यहाँ पे देख रहे हैं आप जो फ़ैन के पीछे जो एक केज सा है, यहाँ पे बैटरी प्लेस्ड है, देख सकते हैं दस वॉट है और डीसी पाँच वोल्ट। और माइक्रो यूएसबी से हम चार्ज करेंगे, और चार्ज करने के लिए आप कोई भी अपने मोबाइल का अडाप्टर ले सकते हैं, उससे आप चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों, ये फ़ैन मैंने इसलिए मंगाया क्योंकि यार इसमें कई फंक्शनैलिटीज़ मुझे मिल रही थी, लाइक इसमें क्लिप भी है और आप इसको टेबल पे भी रख सकते हैं। प्लस आप देख सकते हैं ये अपनी एक्सिस पे 360 डिग्री रोटेट हो जाता है बहुत आसानी से। तो कहीं पे भी आप जहाँ इसको यूज़ यूज़ करेंगे या कहीं फिट करेंगे और उसके बाद आप जो एयर थ्रो है आप एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, और वर्टिकल एक्सिस पे ये देखिए, ये भी 360 मूवमेंट है इसका। तो किसी भी दिशा में आप एयर थ्रो एडजस्ट कर सकते हैं। और ये फ़ैन मैंने अपनी आ, कार के लिए मंगाया था कि बैक सीट पे थोड़ी हवा कम लगती है तो ग्रैब हैंडल को ये पकड़ लेगा और वहाँ पे हम इसको एडजस्ट कर देंगे और पीछे के पैसेंजर्स को ठीक ठाक थोड़ी बहुत हवा मिल जाएगी। आइए ऑन करके देखते हैं। तो मैंने इसको पीछे पावर बटन प्रेस किया और ये फ़ैन ऑन हो चुका है। देखिए अभी ये लेवल वन की जो स्पीड है उस पर चल रहा है।
और हवा का फ्लो मतलब ज़ीरो पे थोड़ा हल्का ही है, मैं आपको दिखाता हूँ। एक ये जो जिस पैकेट के अंदर था उस पैकेट का इस्तेमाल करके हम देखते हैं कि इसका थ्रो कितना है। थोड़ा बहुत आइडिया आपको लग रहा होगा कि फ़ैन की स्पीड कितनी है। लेवल वन जो हमने अभी सेलेक्ट किया है, आइए देखते हैं लेवल टू पे मैंने किया हुआ है इसको अब। तो फ़ैन की स्पीड थोड़ी बढ़ गई है, एयर थ्रो ठीक ठाक है। देखिए आपको पता लग रहा होगा कि हाँ फ़ैन का थ्रो कितना है और कितनी सफिशिएंट हवा आपको मिल पाएगी इससे। आइए देखते हैं थर्ड, ये टॉप स्पीड पे मैंने फिट कर सेटअप कर दिया है इसको। इसमें तीन लेवल हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप टॉप लेवल पे आपको काफ़ी तेज़ मिलेगा, सेकंड मीडियम लेवल उस पर थोड़ी हल्की मिलेगी और जो फर्स्ट लेवल है उस पर बहुत हल्की हवा मिलेगी। ठीक है, आप देख सकते हैं एयर थ्रो कितना है इसका। आइए और इसको बढ़ाते हैं। अब ये टॉप लेवल पे आ गया और इसका एयर थ्रो अच्छा है, यहाँ पे देखने को लग, मिल रहा है। ठीक है, अब इसको मैं साइड में रखता हूँ और आगे कुछ बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, बैक साइड में ये पावर बटन है, इसी से आप तीनों लेवल सेट कर सकते हैं। आप लो पे चला सकते हैं, मीडियम पे और हाई स्पीड पे, तीनों इसी से। और जब आप फोर्थ टाइम प्रेस करेंगे तो ये फ़ैन ऑफ हो जाएगा। इसके बगल में एक पावर इंडिकेटर है, एलईडी लगी हुई है, वो एक तरीके से चार्जिंग इंडिकेटर है। तो इसका मुझे ये फंक्शन बड़ा अच्छा लगा कि ये जो फ़ैन का जो डायरेक्शन है, एयर फ्लो आप एडजस्ट कर सकते हो लेफ़्ट राइट कहीं भी। थ्री सिक्सटी डिग्री इधर वर्टिकल मूवमेंट है और प्लस अपनी एक्सिस पे ये थ्री सिक्सटी मूव कर जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा है सेटअप है इसका। और ये रहा माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, यहाँ पे आप केबल जो दी है इस केबल को कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे केबल कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि स्पीड में क्या फ़र्क आता है। तो दोस्तों मैंने जो ऑब्ज़र्व किया था कि इसमें जब आप चार्जिंग मोड पर ये होता है तो ये अपनी नॉर्मल स्पीड से काफ़ी तेज़ चलता है। तो आप चाहें तो टेबल पर जब आप इसको यूज़ करें तो आप इसको यहाँ रख सकते हैं। देखिए ये जो क्लिप है, क्लिप भी काफ़ी सॉलिड है, स्ट्रांग है, मतलब प्लास्टिक बहुत अच्छा है और स्प्रिंग भी बहुत अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया है। तो टेबल पे आप रख के आप चलाना चाहें तो आप चला सकते हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लैपटॉप से ना चलाएं। मैं फ़िलहाल डेमो के लिए आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, मेरे पास ऑप्शन नहीं था अभी, तो मेरे पास कोई दूसरा अडाप्टर मौजूद नहीं था इस समय जब मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा था। तो मैं फ़िलहाल आपको इसी से चला के दिखाता हूँ। आइए बात कर लेते हैं यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन मैनुअल है उस पर क्या क्या है। यहाँ पे जैसे मेंशन है कि इसका चार्जिंग टाइम जो है वो छः से आठ घंटे का है। पूरी बैटरी आपकी छः से आठ घंटे में चार्ज होगी। तीन स्पीड है, अगर आप टॉप स्पीड पे चलाते हैं तो डेढ़ घंटा चलेगा फ़ैन, और अगर आप मीडियम स्पीड पे चलाते हैं तो लगभग ढाई घंटे आपको फ़ैन का रनिंग टाइम मिलेगा। और अगर आप लो स्पीड में चलाते हैं तो ये चार घंटे तक आपको चल जाएगा।
यहाँ पे मेंशन है पावर 10 वाट है और लिथियम आयन बैटरी इसमें सेटअप है, वोल्टेज 3.75 वोल्ट डीसी। तो चार्जिंग के लिए आप ये यूज़ कर सकते हैं। आपका जो मोबाइल अडाप्टर होता है शाओमी मोबाइल का या 6000 एम एच बैटरी के लिए जो भी आपके पास चार्जर हो या 5000 एम एच बैटरी का कोई चार्जर हो, उसका अडाप्टर आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसके साथ। हाँ, लैपटॉप के साथ चार्ज करने में एक दिक्कत ये होगी कि आपकी लैपटॉप की बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो जाएगी। <laughs> तो सिर्फ डेमो के लिए मैं यहाँ आपको लैपटॉप से कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ। आइए देखते हैं चार्जिंग करने का तरीका क्या है। यहाँ पे मेंशन है कि जैसे ही आप पावर कॉर्ड को लगाते हैं तो जो लाइट इंडिकेटर है वो ऑरेंज कलर का है। देखिए यहाँ पे ऑरेंज कलर का इंडिकेटर जल रहा है इस समय। आ, अब कैमरे की रिकॉर्डिंग की वजह से इसमें लाइट कुछ आपको डिफरेंट येलो दिख रही होगी, बट ये रियल में ऑरेंज कलर की एलईडी है। तो दोस्तों जब बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी तो ये ग्रीन हो जाएगा। तो मैंने अभी लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया और हम देखेंगे, स्पीड टेस्ट करेंगे इसका कि कितनी तेज़ चलता है, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट लेने से पहले उसके प्लस माइनस पॉइंट सभी पता होने चाहिए। इसलिए मैंने जो भी टेस्टिंग करी अपने सा, सामने वो मैं आपको रिकॉर्ड करके शो कर रहा हूँ ताकि आप फैसला ले सकें कि ये फ़ैन आपके लिए यूज़फुल रहेगा या नहीं रहेगा। मुझे जितनी हवा की रिक्वायरमेंट थी ये उतना सफिशिएंट दे रहा है। तो मैंने इसको फर्स्ट लेवल पे जब चलाया तो आप देख सकते हैं जो थ्रो है वो पहले से ज़्यादा बेटर है। अगर ये चार्जिंग मोड पर होता है तो बेसिकली डीसी पे आ जाता है और ये डीसी पर चलता है तो जब अच्छी हवा देता है। तो अभी आप देख रहे हो, अगर मैं इसको सेकेंड लेवल पे ले जाऊंगा तो ये और अच्छा चलता है। देखिए हवा का थ्रो काफ़ी अच्छा है, मतलब बैटरी पे चलता है तो कम है, लेकिन जब आप कनेक्ट करके उसको चलाते हैं तो थ्रो बहुत अच्छा देता है एयर का। और अगर मैं इसको अभी फुल पे चलाऊंगा तो फुल पे तो ये बहुत ही अच्छा चलता है, बहुत बढ़िया हवा का थ्रो आता है इससे। तो मतलब आप टेबल पे इसको लगाएंगे तो आपको हवा बहुत अच्छी लगेगी। और आप इसको उससे चलाइए, चार्जर या अडाप्टर के साथ कनेक्ट करके। और जो प्लास्टिक है यहाँ पे बड़ा अच्छा प्लास्टिक यूज़ हुआ है, आप मतलब निराश नहीं होंगे, ये प्रोडक्ट वाकई अच्छा है। हाँ, आपको थोड़ा महंगा लग सकता है। और ये मैंने जो परचेज़ किया था अमेज़ोन से किया था, हालांकि मैं इसको क्रोमा पे भी देख के आया था, तो क्रोमा पे ये मौजूद है, आप क्रोमा की वेबसाइट पे जाके ऑर्डर कर सकते हैं। प्राइस का थोड़ा अंतर मिलेगा आपको, तो क्रोमा पे आपको 900 का पड़ जाएगा और आप अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट से लेते हैं तो लगभग आपको हज़ार रुपये या एक हज़ार पचास समथिंग देना पड़ सकता है। मे बी अगर सेल या डिस्काउंट चल रहा होगा तो भी आपको उतना ही प्राइस पड़ जाएगा। तो ये था हमारा बजाज का pygmy mini USB fan. और दोस्तों मैं इसको अपनी गाड़ी में लगाने वाला हूँ और देखता हूँ कि कैसा फीडबैक रहेगा।
और अगर हमारी ये जानकारी आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे हमें थोड़ा उत्साह मिलता रहेगा और हम कोशिश करेंगे कुछ और प्रोडक्ट्स के रिव्यू आपके तक ला सकें। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।